हाई दोस्तों आप सब का सौगत है एक और नए वीडियो में दोस्तों इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह यूटूब वीडियो के लिए कॉपीराइट फ्री मेमीज और फणी क्लिप्स डॉलर कर सकते हैं हम आलम है तरह बाप को मां सिखा चल हाँ तो दोस्तों इस तरह आप अपने वीडियो में पनी क्लिप्स एंड वीडियो अड़ करके अपने वीडियो को इंटरस्टिंग और फणी बना सकते हैं कॉपीराइट फ्री मेमीज को डॉलर करना है अगर आप को पता नहीं है किस तरह इसमैमीज को डॉलर करना है तो यह वीडियो आपके लिए है इस वीडियो में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूँ तो वीडियो में लास तक बने रही है दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सब से रिक्वेश्ट करता हूँ चैनल पर नहीं हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब और बेल एकन को प्रेस करना क्यूंकि आपके लिए ऐसे यूसफूल वीडियो इस चैनल पर मिलते रहेंगे अब मैं आपको अपने मूबल के स्क्रिन पर लेकर चलता हूँ और आपको दिखाता हूँ कि आपको किस तरह कॉपिरेट फ्री में मिस को डॉलोड करना है हाँ तो दोस्तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मेरा स्कें रिकॉर्डिंग जो है अन हो चुका है पहले तो आपको यूटूब अप्लिकेशन ओपन कर लेना है यहाँ से आपको एक मेमी सर्च करना है For example, मैं मुन्ना भाई का मेमी सर्च कर लेता हूँ यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने सर्च किया है, मुन्ना भाई मेमी तो यहाँ पर मुन्ना भाई का मेमी आ चुका है दोस्तों, यहाँ से आपको इस मेमी को डॉनलोड करना नहीं है क्योंकि यह copyright free नहीं है आपको उपर 3 dots दिखाई दे रहे हैं, उस पर आपको क्लिक करना है जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो आपको 2 options मिलेंगे help and feedback and filters तो आपको filters पर क्लिक करना है जैसे ही आप filters पर क्लिक करेंगे तो a page open हो जाएगा यहाँ से आपको creative comments पर क्लिक करना है और नीचे आपको apply option दिखाई दे रहा है, उस पर आपको click करना है, जैसे ही आप उस पर click करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, सभी memes जो है filter हो कर आ चुके हैं, यहाँ पर आपको copyright free memes filter हो चुके हैं, यहाँ से आपको इस video को play करना है, और इस video के description में जाना है, जैसे ही आप इस meme को अपने videos में use कर सकते हैं, इसका link यहाँ पर available है, यहाँ से आप इस meme को download कर सकते हैं, अब मैं आपको दुसरा meme download करके दिखाऊंगा, तो यहाँ से मैं और एक meme search करता हूँ, यहाँ पर आप देख सकते हैं, मैंने दुसरा meme search कर लिया है, तो आपको फिर से इसको filter करना है filter करके यहां से आपको creative comments पर click करना है और apply पर click करने के बाद यहां पर memis filter होकर आ जाएंगे तो यहां से आपको पहले memis पर click करना है और इस video के description में जाना है यहां पर आप देख सकते हैं license creative commons attribution license तो यहां से आप इस memis को download करके अपने videos में use कर सकते हैं अगर आप इन memis को अपने videos में use करते हैं तो आपको copyright strike नहीं आएगा तो यहां पर इस memis का download link available है तो दोस्तों इस तरह आप YouTube से funny videos and memis को download करके अपने videos में use कर सकते हैं और अपने videos को interesting and funny बना सकते हैं दोस्तो वीडियो यूसफुल लगे तो अपने दोस्तों के साथ शेर करना और आइसी यूसफुल वीडियो स्पाइने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए थाइंक्स फर वाचिंग एट